नमस्कार बच्चों, In Help You चैनल में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत है। सीधा चलते हैं आज की इस टॉपिक में, सीधी बात नो बकवास। आज की इस क्लास में हम लोग बातचीत कर रहे हैं लोट लकार के बारे में। क्या चीज़ के बारे में बच्चों? लोट लकार के बारे में। जब भी लोट लकार का प्रयोग होता है तो किसी व्यक्ति को आज्ञा देने के लिए, आज्ञा या फिर किसी बच्चों को या व्यक्ति को आदेश देने के लिए, क्या कहती बच्चों? आज्ञा या आदेश देने के लिए इस लकार का हम लोग प्रयोग करते हैं। जैसे तुम पढ़ो, उसे पढ़ना चाहिए, चाहिए के अर्थ में तो, तो अलग हो गया, वो वृद्धि लिंग लकार में आता है। तुम पढ़ो, तुम वहाँ जाओ, बच्चों पानी लेकर के आओ, तो ये जो आज्ञा हो गया, आदेश हो गया, इस सेंस में बच्चों किसका हम प्रयोग करेंगे? तो इस सेंस में हम लोग लोट लकार का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं बच्चों? लोट लकार का प्रयोग करते हैं। जिस प्रकार से अलग-अलग लकार में अलग-अलग प्रकार के तत्व, ये अलग-अलग प्रकार के शब्दार्थों को याद करना पड़ा, उसी प्रकार से लोट लकार में हम लोग को मुख्य रूप से ये जो दिया गया है इस टर्म को याद करना पड़ेगा। इसका प्रारूप चलता है तू, तम, अंतु, अतम, त, आनी, आव, आम। एक और होता है प्रश्नपदी, जिसमें यहाँ पे अ की जगह पे ही का प्रयोग किया जाता है। तो मुख्य रूप से आज की इस क्लास में हम लोग पढ़ेंगे जिसमें अ का यहाँ पे प्रयोग किए हुए हैं। तो बच्चों इसको याद कैसे करते हैं? तो याद करने का तरीका है तू, तम, अंतु, अह, तम, त, आनी, आव, आम। इस फॉर्मेट में आप इसको याद करके कंप्लीट कर लेंगे। अब आगे चलते हैं कि किस प्रकार से इसका हम लोग वाक्य बनाते हैं। तो जैसे पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे वह पढ़ता है, तो उसका बनाए थे सह पठती। उसी प्रकार से इसमें पठ धातु से ही लेकर के चलते हैं। तो बना रहे हैं वह या फिर वे, वे पढ़े, आदेश दे रहे हैं वह पढ़े या फिर वे पढ़े। यहाँ पे बच्चों ध्यान रखेंगे, वे पढ़े जो लिखे हैं ये एक व्यक्ति के लिए प्रयोग किए हैं। कितने व्यक्ति के लिए बच्चों? एक व्यक्ति के लिए। इसी प्रकार से आगे चलेंगे तो वे दोनों, वे दोनों पढ़े, वे दोनों पढ़े। आगे चलेंगे तो वे सब, पढ़े, ठीक।
A cross B
पहला है वह या वे पढ़े, अगला है वे दोनों पढ़ें, उसके बाद है वह सब या वे सब पढ़ें। उसके बाद आगे चलेंगे तो तुम
तीसरा
पढ़ो। अभी हम लोग हिंदी वाक्य लिख रहे हैं, इसको फिर से संस्कृत में कन्वर्ट करेंगे। तुम पढ़ो, उसके बाद चलेंगे आगे चलेगा तुम दोनों,
A N B बराबर
तुम दोनों पढ़ो।
एन बी बराबर
उसके बाद आगे चलेंगे तो तुम सब
तब हो जाएगा
या फिर तुम लोग, क्या चीज बच्चों, तुम सब या फिर तुम लोग पढ़ो।
cross N A cross N B
उसके बाद आगे चलेंगे तो आगे अपने आप में कहेंगे, कहेंगे तो क्या होगा, मैं पढ़ूं,
P Q
मैं पढ़ूं, हम दोनों पढ़ें, हम दोनों
four का A cross फाइव इसका आंसर फाइव है तो चलो फाइव लिख कुछ नहीं।
पढ़ें। उसके बाद आगे चलेंगे तो आएगा हम सब,
A cross A cross B union C
हम सब पढ़ें। ये क्या है, तो अपने आप को क्या चीज देने का है बच्चों काम, तो अपने आप को आदेश या आज्ञा देने का काम है।
union
तो इस सेंस में हम लोग बच्चों किसका प्रयोग करेंगे, तो लोट लकार का प्रयोग करेंगे। अब आगे चलेंगे बच्चों तो इस प्रकार से हम लोग इसको क्या करेंगे, तो अभी संस्कृत में कन्वर्ट करेंगे। तो जैसे ही संस्कृत में कन्वर्ट करेंगे तो वह पढ़े या फिर वे पढ़े, इसका मतलब एक व्यक्ति के लिए है। कितना के लिए है बच्चों, एक व्यक्ति के लिए है। तो जैसे ही एक व्यक्ति का बोध करा रहे हैं तो कौन वचन होगा बच्चों, एक वचन में आएगा। और एक वचन में प्रथम जो वीडियो बनाए थे उसमें आपको याद कराए होंगे, याद कीजिएगा। अगर नहीं देखे हुए हैं पहला वीडियो तो ज़रूर देखें ताकि आपका पूरा कंसेप्ट क्लियर हो सके। उसमें लिखाए थे स तौ ते त्वम युवाम यूयम अहम अवाम वयम। तो सह का मतलब बताए थे एक व्यक्ति के लिए होता है, तौ दो व्यक्ति के लिए, और ते मतलब सभी व्यक्ति के लिए होता है, और प्रथम पुरुष में होता है सह तौ ते। तो प्रथम पुरुष में वह पढ़े या फिर वे पढ़े, तो वह के लिए क्या लिखेंगे बच्चों, तो वह के लिए बच्चों लिखेंगे सह। अब पढ़े तो पठ धातु हो गया और उसमें तू ऐड करेंगे, पठ हमारा धातु हो गया और उसमें तू हम ऐड करेंगे तो मिलकर, सॉरी ये अलग अलग होगा, तो ये मिल करके क्या बनेगा बच्चों, पठतु, सह पठतु। तो सह पठतु, ठीक। वे दोनों पढ़ें तो इसका क्या होगा बच्चों? तो वे दोनों का पहले लिखेंगे तो तौ, आप पठ धातु में ताम ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? पठ ताम। देखिए बताते हैं, पठ हमारा धातु हो गया, इसमें ताम ऐड हम करेंगे तो मिल करके क्या होगा बच्चों? तो प ठ ता म, क्या बन गया बच्चों? पठताम। तो यहाँ पे बनेगा तौ पठ ताम, क्या बनेगा बच्चों? तौ पठताम। एक्चुअली होता यह है कि पठ धातु में हलंत भी लगता है, तो हलंत जो लगता है तो इसके लिए यहाँ से अ भी ऐड होता है, अतु अताम, तो अ को साइड कर दिए हुए हैं ताकि क्या होगा, याद करने में अच्छा रहेगा। बहुत जगह पे देखते हैं तो यहाँ पे अतु अताम अंतु रहता है, तो याद करना बहुत ही टफ होता है, इसलिए हटा दिए हैं। बहुत बच्चे पूछेंगे हमसे कमेंट बॉक्स में कि सर ऐसे आपने क्यों किए हैं, तो इसको याद करना है, मर्जी तो आप ऐसे याद करें, टेबल वही है, मर्जी तो हिंदी में करें, मर्जी तो इंग्लिश में करें, तो वही बात है, बनाना आपके ऊपर डिपेंड है। तू ताम अंतु याद करना बहुत आसान होता है और इसी में अतु अताम अंतु करते तो बड़ी टफ होता थोड़ा। तो इस फॉर्म में बच्चों ये बन करके रेडी हमारा होता है। अब आगे चलेंगे, वे सब पढ़ें, तो वे सब के लिए क्या होगा? ते। अब पढ़ें तो पठ धातु हो गया हमारा, उसमें अंतु लगाएंगे तो क्या बनेगा? पठंतु, प ठ न तु। अगर आपको संधि करने में भी दिक्कत हो तो संधि करने का पूरा का पूरा वीडियो सीरीज बना करके अपलोड कर दिए हैं। आप हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में ज़रूर जाएं और वहां से ए टू जेड वीडियो आपको मिल जाएगा, वहां से देख सकते हैं आप इसको, ठीक है ना। अब आगे है तुम पढ़ो, तो इसको क्या लिखेंगे? त्वम। त्वम मतलब क्या होता है बच्चों? तुम, त्वम। और पढ़ो तो पठ धातु है और उसमें अ ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? पठ, त्वम पठ। उसके बाद आगे चलेंगे, अब तुम दोनों पढ़ो तो इसका क्या हो जाएगा बच्चों? युवाम, युवाम। और धातु के अनुसार क्या लगेगा शब्द रूप के अनुसार? तो तम, पठ में तम ऐड करेंगे तो क्या बनेगा बच्चों? प ठ त म, त्वम युवाम पठतम, ठीक। और आगे है तुम सब या तुम लोग पढ़ो, तो इसको क्या बनाएंगे बच्चों? तो तुम सब या तुम लोग का क्या होता है? तो यूयम होता है। क्या होता है बच्चों? यूयम। तो यूयम लिख लिए। और पढ़ो तो लोट लकार के अनुसार इसमें क्या ऐड करेंगे? तो त, प, ठ और त ऐड करेंगे। यूयम, प, ठ, त, यूयम पठत। उसके बाद आगे चलेंगे तो मैं पढ़ूं तो मैं का क्या लिखेंगे संस्कृत में? तो मैं का लिखते हैं अहम, अ ह म हलंत, अहम। और पढ़ूं का तो पठ हमारा धातु हो गया और उसमें आनी ऐड करेंगे। क्या ऐड करेंगे बच्चों? तो आनी है तो आनी ऐड करेंगे, तो बन जाएगा क्या चीज? प ठा नी, अहम पठानी। उसके बाद आगे है हम दोनों पढ़ें तो हम दोनों का क्या यूज करेंगे बच्चों? तो आवाम, आ वा महलंत, आवाम। और पढ़ें तो आवह यूज करेंगे, पठ धातु हो गया उसमें आवह ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? पठावह, पठावह। क्या हो गया बच्चों? पठावह। और हम सब पढ़े तो इसका क्या बनेगा बच्चों? वयम, वयम। और पठ धातु हमारा हो गया उसमें आम ऐड करेंगे तो क्या हो जाएगा? वयम पठाम, वयम पठाम। तो इस प्रकार से बच्चों ये हमारा लोट लकार कंप्लीट हो गया। इस प्रकार से जितना भी टॉपिक दिए हैं इन सारे के सारे टॉपिकों को आप नोट कर लें कॉपी पे और याद कर लें। और साथ ही साथ अगले क्लास से अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। अभी तक के वीडियो सीरीज में हम लोग बात किए हैं लट लकार, लंग लकार, लीट लकार, विधिलिंग लकार और अंतिम बचा हुआ था लोट लकार। तो आज की इस क्लास में हम लोग कंप्लीट किए हैं। अब अगले क्लास से हम लोग शब्द रूप पढ़ेंगे। थोड़ा सा पहले बालक शब्द रूप होता है, लता शब्द रूप होता है, नदी शब्द रूप होता है, तो शब्द रूप प्रयोग पढ़ेंगे। शब्द रूप के बाद हम लोग चलेंगे तो उसका अलग अलग नियम है, उस नियम को पढ़ेंगे ताकि उस नियम के अनुसार हम लोग आगे बढ़ते चल सकें। किस सेंस में होता है तो कौन सा नियम यूज करते हैं, किस प्रकार से वो होते चला जाता है। तो उसमें ज़्यादा लफड़ा नहीं है, तामझाम नहीं है, चिंता मत कीजिएगा। स्थिर से चलेंगे, जैसे अभी तक पढ़ाते आ रहे हैं उसी प्रकार से पढ़ाएंगे, कहीं कोई दिक्कत नहीं होगा। हर एक कंसेप्ट को क्लियर करते हुए चलेंगे। आज की क्लास को इतना ही पे स्थगित करते हैं, मिलते हैं फिर से अगले नए क्लास में।